दोख्तों अपनी बोड़ी से फैट को कम करना, अपनी एब्स मसल्स को विजिबल करना बहुत ही आसान काम है लेकिन प्राब्लम तो तब आती है जब आप लोग फैट कम करने का, फैट को खतम करने का साइंस नहीं समझ पाते हो और आप लोग परिशान रहते हो कि हम अपनी बोड़ी से फैट कैसे कम करें, अपनी एब्स मसल्स को कैसे बनाएं और इसलिए आज का मैं ये वीडियो बना रहा हूँ, आज के वीडियो पर जो जो चीज़े बताने वाला हूँ, बहुत ध्यान से सुनना, ये वीडियो और शायत से आपका लास्ट वीडियो होगा, फैट के उपर, इसके बाद आपको किसी भी वीडियो की ज़रूद नहीं उन सभी में मैंने आपको एक चीज़े बताएं कि आपको करनी चाहिए exercise, इसके बारे में आप सभी को पताएं, आप लोगों को sugar छोड़ देनी इसके बारे में मैंने बताया है, आप लोगों को calorie deficit पे रहना है, जो कि आप लोगों को पहले से ही पताएं, लेकिन एक बात जो बहुत ध्यान से आपको समझने वाली है, देखिए, आप लोगों को ये बताया गया होगा कि spot reduction possible नहीं है, मतलब आप लोग केवाल अपने पेट से fat को खटान नहीं सकते हो, आपको अपनी पूरी overall body से fat को खटाना है, तो ये बात तो हम सभी जानते हैं, लेकिन एक जगा fat होता है, लेकिन कि आपने ये notice किया है कि अगर आपके पेट में 1 cm fat कम हो रहा है, मैं ये एक example दे रहा हूँ, इसको real मत समझेगा, बस एक example है, अगर आपके पेट से 1 cm fat कम होता है, तो आपके हाथ से केवाल 1 cm ही कम होता है, ऐसा क्यों? क्योंकि ये चीज़ हमारी body decide क करती है कि हमें किस जगह से जादा fat निकालना है और किस जगह से कम fat निकालना है, इसलिए आपसे कहा जाता है कि spot reduction possible नहीं है, एक जगह से fat नहीं निकाला जा सकता है, हर जगह से आपकी पूरी body से ही fat निकलेगा, तो आज जो मैं आपको exercises बताऊंगा, जब आप लोग ये कर लेकिन आपके हाथ से सिर्फ एक ही सेंटीमीटर का fat कम होगा, इसका मतलब आपकी जो muscles हैं वो भी retain रहेंगी और आपका fat भी कम होगा, आपकी abs muscles भी visible हो जाएंगी, देखिए आपको सबसे पहली जो exercise करनी है वो करनी है plank exercise, देखिए plank को हम कुछ इस तरीके से perform करते हैं, plank य इस exercise है, जो आपका stubborn fat होता है, जो आपकी body का belly fat होता है, उसको हिला देता है, मैं यह नहीं कहना हूँ कि निकाल देता है, बट हिला देता है, तो इससे क्या होता है, जब आपका fat कम होता है, तो आपके पेट से ज़्यादा मातरा में fat कम होता है, आपको plank इस तरह से करना है, आप जितनी देर इस position में रुख शकते हो वो आपके उपर depend करता है इस exercise को आप लोग daily perform करो और आप देखोगे कि काफी तेजी से आपके fat reduce होगा पूरी overall body से reduce होगा लेकिन आपके पेट से ज़्यादा कब होगा क्योंकि आपने जो fat cells हैं अपने पेट की उनको अपनी जगा से हिला दिया है इस exercise को करके उसके बाद जो दूसरी exercise आपको करनी है वो करनी है mountain climber इस exercise को हम कुछ इस तरीके से perform करते हैं जब हम mountain climber exercise करते हैं तो हम अपने पैरों को चलाते हैं जब हम पैरों को चला के किसी भी exercise को perform करते हैं तो हम अपने lower abs पे work करते हैं जो नीचे का हिस्सा होता है हमारे पेट का जहां से हमारा fat लटक जाता है तो इस exercise को करके आप अपने वहां के नीचे के fat को lower abs के fat को कम करके अपनी abs muscles को visible कर पाऊगे उसके बाद जो next exercises को बोलते हैं bicycle crunch इस exercise को हम कुछ इस तरीके से perform करते हैं इस exercise को भी करके आपकी body का fat काफी तेजी से reduce होता है और अगर आपको और भी exercises देख नहीं है तो मैंने i button में डाल दिया है video description में भी देख लेना उन सभी को जब आप करोगे तो आपकी जो fat cells है वो बहुत तेजी से गलेंगी आपका जो fat है वो कम होगा और आपकी abs muscles आपकी obliques muscles काफी तेजी से visible हो जाएंगी तो दोस्तों ये था आज का video ने दोस्तों में share करिएगा और इसी तरह के video देखने के लिए हमारे चलर को subscribe जरूर कर लीजेगा